नमस्कार दर्शकों, मैं जसलीन कौर और आप देख रहे हैं UpToDate News. कांग्रेस में बदलाव की मांग तेज, पाँच पूर्व मुख्यमंत्री समेत तेईस नेताओं ने सोनिया गांधी को लिखी चिट्ठी, कहा ऊपर से नीचे तक बदलाव की है जरूरत। तो आइए देखते हैं आज की पूरी रिपोर्ट।
कांग्रेस में युवा नेताओं के बागी तेवरों के बीच पार्टी में बदलाव की मांग तेज हो गई है। अंग्रेजी अखबार इंडियन एक्सप्रेस की रिपोर्ट के मुताबिक कांग्रेस के 23 नेताओं ने पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को चिट्ठी लिखकर ऊपर से नीचे तक बदलाव करने की मांग की है। चिट्ठी लिखने वालों में पाँच पूर्व मुख्यमंत्री, कांग्रेस वर्किंग कमेटी के सदस्य, सांसद और कई पूर्व मंत्री शामिल हैं। इस मुद्दे के बीच सोमवार सुबह 11 बजे कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग रखी गई थी। चिट्ठी में इस बात का जिक्र है कि भाजपा लगातार आगे बढ़ रही है। पिछले चुनाव में युवाओं ने डटकर नरेंद्र मोदी जी को वोट दिए गए हैं। कांग्रेस का बेस कम होने और युवाओं का आत्मविश्वास टूटने को लेकर गंभीर चिंता जताई गई है। बताया जा रहा है कि करीब पंद्रह दिन पहले भेजी गई इस चिट्ठी में बदलाव का ऐसा एजेंडा दिया गया है जिसकी बातें मौजूदा लीडरशिप को चुभ सकती हैं। चिट्ठी में इन तीन मांगों का जिक्र किया गया है। पहली, लीडरशिप फुल टाइम और प्रभावी हो, जो कि फील्ड में एक्टिव रहे, उसका असर भी दिखे। कांग्रेस वर्किंग कमेटी में चुनाव भी करवाए जाएं। इंस्टीट्यूशनल लीडरशिप मैकेनिज्म तुरंत बने ताकि पार्टी में फिर से जोश भरने के लिए गाइडलाइंस मिल सके। कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग कल होगी। कांग्रेस की अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी का एक साल का कार्यकाल इसी महीने पूरा हो रहा है। पिछले साल राहुल ने इस्तीफा देने के बाद सोनिया ने अध्यक्ष पद की जिम्मेदारी संभाली थी। सोमवार सुबह 11 बजे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए कांग्रेस वर्किंग कमेटी की मीटिंग होगी। इसमें लीडरशिप के मुद्दे पर चर्चा हो सकती है। बताया जा रहा है कि पार्टी का एक गुट राहुल गांधी को फिर से अध्यक्ष बनाना चाहता है। पार्टी ने कट पार्टी ने भी दो दिन पहले मीडिया ब्रीफिंग में कहा था कि देश भर के कार्यकर्ता राहुल गांधी को अध्यक्ष के तौर पर देखना चाहते हैं।